ICC ने जब यह एलान किया था कि वो अमेरिका में T20 वर्ल्ड कप कराने जा रहा है तब काफी हल्ला हुआ था लोग खुश हो रहे थे कि अमेरिका में क्रिकट देखने में मज़ा आएगा हर रोज स्टेडियम बनने की तस्वीरे आ रही थी लोग खुश हो रहे थे कि कैसे दो महिने में स्टेडियम तयार किया जा रहा है लेकिन अब जब वर्ल्ड कप शुरू हो गया है तब हर किसी ने अपना माथा पकड़ना शुरू कर दिया है क्योंकि अभी तक ये वर्ल्ड कप इतना फिसधी साबित हो रहा है जितना किसी ने सोचा नहीं था अब सवाल है कि ICC इसी आखिर कैसे इतनी बड़ी भूल और ब्लंडर कर गया टीम इंडिया और आइलेंड के बीच हुआ मैच तो आपने देखा ही होगा शुरुआत के आदे घंटे में ही साफ हो गया था कि यह एक बोरिंग मैच होने वाला है क्योंकि टीम इंडिया के बोलर्स ने बोलिंग ही ऐसी की थी आइलेंड के विकेट तो पत्तों की तरह गिर रहे थे लेकिन इसकी उमीद तो लोगों को थी पर एक उमीद नहीं थी जो पूरे वर्ल्ड कप में अभी तक देखने को मिली है टीट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में अभी तक करीब 10 मैच हो गये हैं और इन में से एक ही मैच ऐसा रहा है जहां स्कोर 200 के करीब तक पहुंचा हो बाकी जगा 120-130 तक ही मामला सेटल हो गया है और कुछ मैच में तो यह भी मुश्किल ही लग रहा है यही पर सवाल पिच को लेकर खड़े हो रहे हैं क्योंकि अभी तक एक भी मैच ऐसा नहीं गया हो जहां पिच न में के स्कोर का पीछा कर रही थी तब भी रोहित शर्मा रिशपपंत जैसे बल्लेबाज हर बोल कनेक्ट नहीं कर पा रहे थे बड़े शोट खेनने की कोशिश सफल नहीं हो रही थी विराट कोहली तो जल्दी आउट हो ही गए थे तभी यह सवाल भी पूचा जा रहा है कि अगर अभी छोटे मैच में ही इस तरह का हाल हो रहा है और पिछ पर इस तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं तब बड़े मैचों में क्या होगा जो लोग भारत और पाकिस्तान के मैच का क्लासिक होने का सपना संजोए बैठे हैं अब उस मैच का ना जाने क्या होगा अब ICC को तो इस बात का भी जवाब देना चाहिए कि अमेरिका में क्रिकेट की संभावना ये तलाशना बुरी बात नहीं है, क्रिकेट में नए इन्वेस्टर्स को लाना भी बुरी बात नहीं है, लेकिन इस तरह के प्रयोग करने से पहले वहाँ पर कोई छोटी मोटी सीरीज करवाई जा सकती थी, अगर सीधा ही वर्ल्ड कप कराया जाएगा, तो बुरा हाल तो हो नहीं था, क्योंकि हर किसी को मालूम है कि अमेरिका में बने सभी स्टेडियम पिछले तीन महीने में तयार किये गए हैं, सारी पिछ ड्रॉपिन की गई हैं, और इस बीच ऐसे मुकाबले हो र आपनाओ